नमस्कार, सादर जय हिंद। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Assam rifle के आ, लिए क्यों ज़रूरी है OROP और PROMOTION POLICY में सुधार। फिर एक बार बता रहा हूँ, Assam rifle के लिए बहुत ज़रूरी है OROP और PROMOTION POLICY में सुधार, क्योंकि Assam rifle एक army MOD army operational commanded force है। हमारे Assam rifle में कंपनी कमांडर से लेकर लेफ्टिनेंट जनरल यानी कि डायरेक्टर जनरल तक जो कमांड है वो MOD की है और MOD command होने के कारण Assam rifle का जो आ, पूरा सिस्टम MOD rule के ऑप्स ऑप्स सिस्टम जो ऑपरेशन सिस्टम है MOD rule के मुताबिक चलता है, जिस कारण से हमारा Assam rifle का जो जवान लगातार विपरीत परिस्थितियों में संघर्ष करता है और क्योंकि MOD जो के से जो कमांडर आते हैं उन्हें जब वो आते हैं वहाँ से तो उन्हें कुछ वीरता पुरस्कार चाहिए होते हैं, तो उसके लिए Assam rifle मेहनत करती है। और अक्सर पाया गया है कि Assam rifle में आने के बाद जो भी अधिकतर जो MOD किससे जो अधिकारी आते हैं उनको अधिकतर को हालांकि खुद भी मेहनत करते हों, ऑपरेशन करते हैं जवान के साथ, और कंपनी कमांडर हो चाहे कमांडेंट हो, कर्नल हो, तो वो खुद भी हम हम जब ऑन सर्विस में थे हमारे साथ खुद भी असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा के जो घनघोर जंगलों में एक एक हफ्ते दो दो हफ्ते तक वो जंगलों में रहते थे, कठिन परिश्रम करते थे, तब जाके उन्हें कुछ विशिष्ट सेवा मेडल, युद्ध सेवा मेडल और किसी को शौर्य चक्र, इस तरह से उनको वहाँ पे आतंकवाद क्षेत्रों में जब आतंकवादी पकड़े जाने पर, मारे जाने पर या हथियार पकड़ने पर उन्हें मिलता है। तो इसलिए Assam rifle को बहुत ज़रूरी है OROP system, क्योंकि Assam rifle का जो और PROMOTION POLICY में सुधार, क्योंकि Assam rifle में जो है सबसे बड़ी बात यह है कि जो पेंशन विसंगति बहुत बढ़ी है। पेंशन विसंगति और होने के कारण जो Assam rifle का जो 2006 के आसपास जो जवान, जो सिपाही एनसीओ या जेसीओ पेंशन आए हैं 2006 से पहले या 2006 के आसपास बाद में तो उनका और जो अभी आ रहे हैं उनकी पेंशन में बहुत ज़्यादा वेरिएशन होने का कारण ये है कि उनकी जो पेंशन समय समय पर जो रिवीजन होता है, जो M A C P A C P का जो लाभ, जो ग्रेड पे, जो सही इम्प्लीमेंटेशन नहीं होने के कारण, क्योंकि अभी जो जो ऑन सर्विस में जो 20 से 22 साल के जो हवलदार है, मैंने पहले भी बताया था कि उनकी जो है चालीस हज़ार उससे ऊपर उनकी बेसिक पे है तो उनका अगर वो 20 साल में पेंशन आते हैं तो डेफिनेटली उनकी 20, 21, बाईस हज़ार रुपये बेसिक पेंशन होती है, जो जायज़ एक किस्म से जायज़ है। लेकिन अब अगर ये जायज़ नहीं है तो वो उन्हें बताना चाहिए कि उसमें हम उस विषय पर भी हम वीडियो बनाएंगे और हम कोई आंदोलन नहीं करेंगे। हम जो है वीडियो के माध्यम से, हम एक माध्यम से, हम प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से हम डेलीगेशन ले जा कर के, हम ग्रुप टीम बना करके डेलीगेशन ले जा कर के हम संबंधित महत्वपूर्ण लोगों को देंगे, ज्ञापन देंगे। तो इस तरह से देश की जो महत्वपूर्ण रक्षा सुरक्षा व्यवस्था से जुड़े हुए लोगों को हम अपना अपनी force का जो की जो समस्याओं के बारे में हम अवगत कराएंगे। हालांकि हमारी जो संस्था इसमें एक्टिव है और हम उसके उसका भी उसके जो जायज़ जो उसकी सही नीति है, ईमानदार नीतियाँ हैं, उनमें हम उसको भी सहयोग कर रहे हैं, करते आए हैं और करेंगे। और तो ये ये Assam rifle को OROP, यदि OROP का जो सिस्टम जो की व्यवस्था अगर Assam rifle में हो जाती है तो एक समस्या का समाधान होगा। क्योंकि OROP का मतलब क्या होता है? OROP का मतलब होता है सपोज आपकी सर्विस 20 साल है या 25 साल है या 24 साल है, 23 साल है, लेकिन जो अभी प्रेजेंट अगर एक 25 साल का हवलदार अगर पच्चीस हज़ार बेसिक पेंशन में रिटायरमेंट आता है तो 2006 के आसपास आया हुआ हवलदार भी जिनका सेम क्राइटेरिया है, एक ही क्राइटेरिया है, तो दोनों जो 2023 में आया है या 2006 में आया है, इनकी पेंशन समान होती है, क्योंकि एक क्राइटेरिया है। तो ये बिल्कुल नैतिक है, ये मानवतावादी है, ये बिल्कुल संवैधानिक है। और ऐसा ऐसा करने के लिए ही MOD में जो है OROP लागू किया गया था। इसी तरह जो सपोज 20 साल का हवलदार है या 22 साल का हवलदार है, 2006 में आया है, 18 साल में हवलदार बना है और 22 साल में पेंशन आया है, उसी तरह 2006 में आया है और उसी तरह 2023 में 18 साल में हवलदार बना सर्विस में और 23 साल में बाई 2023 में पेंशन आया है। तो तो ये इनकी सर्विस बराबर है, सात हवलदार एक ही सर्विस में वो हवलदार बने हैं, तो उनकी पेंशन में वेरिएशन जो नए की है वो पुरानी की होनी चाहिए, क्योंकि नए का जो टाइम टाइम पे उनका रिवीजन करके उनका जब उसकी बेसिक पे जितनी पहुंचती है उसका 50 परसेंट उसकी पेंशन होती है। तो अगर वो जवान भी अगर अभी सर्विस करता तो वो भी उसी हिसाब से उसको मिलता, तो क्यों ना इसको सही से रिवीजन किया किया जाता है, क्यों ना इसको रिवीजन करके इसका सही जो उसकी जो पेंशन होती है वो अब अब इसका एक ही ये चारा है कि Assam rifle में ये वैसे भी OROP की हकदार है, क्योंकि आर्मी operational commanded force है, तो निश्चित तौर पे जो MOD के अंदर जो के अंदर OROP लागू हो चुका है, तो Assam rifle को वैसे आ, अब दूसरी फोर्सों की हम बात नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी फोर्स एक ऐसी फोर्स है जिसमें आ, आ, जो है MOD आर्मी के सभी जो कमांडर 90 परसेंट कमांडर हमारे MOD आर्मी से आते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है, इसमें हम कोई इसमें ये एक सुधारवादी नियम है, इसमें सुधार होगा, इसमें गड़बड़ी जहाँ पे गड़बड़ी हो रही होगी वो नहीं होगी, क्योंकि जब एक सर्विस एक क्राइटेरिया होगा तो बहुत सारे लोगों की एक जैसी एक सपोज 22 साल में आए हैं तो वो 22 साल और एक साथ हवलदार बने हैं, एक साथ प्रमोशन हुआ है, तो कोई थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, लेकिन ज़्यादा उसमें वेरिएशन नहीं होगा। आज जिस तरह से जो 2006 के आसपास या उससे पहले के जो हवलदार हैं उनकी जो और जो नए आ रहे हैं उनकी पेंशन में जो वेरिएशन है ये ठीक हो जाएगा, क्योंकि नए का कम नहीं हो सकता, क्योंकि ये ये उनका जो है बिल्कुल रूल के मुताबिक उनकी पे बढ़ी है, उनका इंक्रीमेंट लग के, तो उसी हिसाब से पुराने का एडजस्ट किया जाएगा। ये नहीं कि पुराने के बराबर नए का एडजस्ट किया जाएगा, बल्कि नए के साथ पुराने का एडजस्ट किया जाएगा। और थोड़ा उसमें फ़र्क हो सकता है, नए का थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, हज़ार पाँच सौ रुपया, लेकिन ज़्यादा वेरिएशन उसमें एक क्राइटेरिया होने से नहीं होना चाहिए। तो Assam rifle में जो एक तो जो गड़बड़ी है पेंशन वेरिएशन में जो भी ये इस सिस्टम में बहुत सुधार हो जाएगा यदि OROP system लागू हो जाता है। और दूसरा बात है पेंशन पॉलिसी में जो सुधार। सपोज एक आपने देखा होगा कि MOD army operational commanded force के अंदर जो जो प्रमोशन सुविधा है वो आ, वो जो है लेस नायक नायक हवलदार नायक सूबेदार सूबेदार honorary captain honorary lieutenant honorary captain Subedar major इस तरह से सूबेदार मेजर फिर हॉनरी कैप्टन इस तरह से सिस्टम है उसमें। और यही सिस्टम हमारा चौथे वेतन आयोग तक भी Assam rifle के अंदर था। आ, लेकिन इसमें यदि किसी को आ, किसी को नुकसान हो रहा था तो उसका एक प्रपोजल बना करके आ, सभी ट्रेडों का जो हक है ये जायज़ हक है कि भाई उनका प्रमोशन समय पर नहीं होता है तो उसके लिए प्रपोजल पास किया जाना चाहिए था। लेकिन ये प्रपोजल पास नहीं किया, बल्कि इस Assam rifle को डिग्रेडेशन कर दिया गया। हालाँकि उनका जो जायज़ उन्होंने कोर्ट से लिया है वो कोई उसमें हम कोई ऑब्जेक्शन नहीं कर रहे, लेकिन जो जीडी का, जो सिग्नल का, जो नर्सिंग असिस्टेंट का, जो ऐसे कई ट्रेडों का नुकसान हुआ उसमें बहुत बड़ा प्रमोशन का, आ, क्योंकि 60 साल सर्विस MoD operational command के अंदर 60 साल सर्विस करना संभव नहीं है, क्योंकि 90 परसेंट आदमी अगर संभव है तो फिर हमारा 90 परसेंट आदमी जो वॉलंटरी रिटायरमेंट पेंशन 20 साल के बाद आया है, इसका बिल्कुल आप इसको सर्वे किया जा सकता है कि हमारे अभी 95 90 परसेंट से अबव जो जवान है, ये है कि कुछ लोग तीस साल के बाद आए हैं, कुछ पच्चीस के बाद आए हैं, लेकिन ज़्यादातर जवान 20 साल के और 25 साल के बीच में आए हैं। तो अपनी सरकारी नौकरी को छोड़ के वॉलंटरी रिटायरमेंट पेंशन जिसमें बहुत नुकसान होता है, एक छोटी सी पेंशन में कोई भी जवान, कोई भी जो कि एक जवान एक आशा लेके, एक उल्लास लेकर के, एक सपना लेकर के फौज में भर्ती होता है कि मैं अपने सपनों को साकार करूंगा, मैं अधिकारी बनूंगा, मैं जेसीओ बनूंगा, मैं देश की सेवा तन मन धन से करूंगा और मैं एक मेडल प्राप्त करूंगा, लेकिन एक देश के लिए मैं अच्छा काम करूंगा, तो देश के लिए की रक्षा सुरक्षा के लिए मैं जो है मैं देश का जो है नाम रोशन करूंगा। तो लेकिन मैं जो कुछ सिस्टम की की जो पारदर्शिता नहीं होने और कुछ आ, अपनी भूल के कारण भी बहुत सारे लोग जो है अंधकार में चले जाते हैं। और लेकिन इस में सिर्फ अगर किसी कोई जवान अगर अंधकार में भटक जाता है तो ये उसकी ही गलती नहीं है, उसी की भूल नहीं है, बल्कि इस सिस्टम की भी गलती है। सिस्टम को सुधारने अगर एक जवान जब 20 साल में भर्ती होता है तो वो एक पाक छाप होता है। इसका मतलब है कि 20 साल तक उसने कोई गलती नहीं की, कोई भूल नहीं करी, तो 20 साल के बाद वो कैसे अचानक भूल कर जाता है। तो ये सिस्टम, इस सिस्टम को सुधारने के लिए हमें इसको, इसके जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो व्यवस्था है, जो या तो इसको जो है हमारा तो पूरा मिशन है, सब Assam rifle के लोग चाहते हैं और इनका जायज़ हक भी है कि इसको MoD में लिया जाए, पूरी तरह से मर्ज किया जाए, लेकिन एकदम ऐसा संभव नहीं है। तो पहले इसके ये व्यवस्था OROP की सुविधा लागू होना और पेंशन पुराने जो आए हैं उनकी जो है उनके सर्विस के हिसाब से उनका जो है एक अप्रोक्सीमेट उनकी लिमिट बना करके उनका जो है पेंशन रिवीजन करके उनका जो बेसिक पेंशन को सही उसमें लाया जाए, ताकि एक देश की रक्षा सुरक्षा से जुड़ा हुआ जवान एक देश का प्राइड होता है, देश का गौरव होता है। किसी भी देश का का जो है एक जो उसके उसका जो है किसी भी देश का जो है मजबूत होना, उसकी रक्षा सुरक्षा व्यवस्था में एक संतुलन होना एक महत्वपूर्ण चीज़ होती है। इसी तरह से अगर एक जवान का जो की जो आर्थिक जो हालत है, उसकी जो जो जायज़ उसकी आर्थिक हालत होगी, आर्थिक आधार पर एक जवान अगर सही बैलेंस्ड होगा तो वो सिर्फ जवान ही आर्थिक आधार पर बैलेंस नहीं होगा, मजबूत होगा, बल्कि पूरा देश उसमें आर्थिक आधार पर मजबूत होता है, क्योंकि जवान भी देश की युवा जवान और देश का सैनिक जो है एक देश की प्रमुख रीढ़ होती है। इसलिए जवान को हम ये नहीं कह रहे हैं कि उसको इतना नया कुछ नया ही नहीं, लेकिन उसका जो जायज़ भाई ये क्या है कि आप एक जवान 20-22 साल कठिन माइनस डिग्री टेम्परेचर में, कठिन से कठिन विपरीत हालातों में नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, जम्मू कश्मीर, श्रीलंका, हैती और आतंकवाद क्षेत्रों में, घने जंगलों में अपने 20, 25, 30, 35 साल जो है निकाल देता है और देश की सेवा के नाम पर, लेकिन उसको उसका जायज़ हक नहीं मिलता है। वो दस बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार उसको बीस साल में पेंशन मिलती है। पच्चीस, तीस, पैंतीस साल तक उसका प्रमोशन नहीं होता है। कई लोग ऐसे हैं जो तीस, पैंतीस साल तक जो है हवलदार में अटके रहते हैं, उनका फर्दर प्रमोशन, जेसीओ प्रमोशन नहीं होता है। जबकि एक किसी भी MOD operational commanded force में 20 साल में एक योग्य आदमी जेसीओ रैंक प्राप्त कर लेता है। तो ये व्यवस्था में बहुत सुधार करने की ज़रूरत है। अभी खास सबसे पहले इसको OROP दिलाना और PROMOTION POLICY को मैं मैं सुधार करके जो जो लोग भी अफेक्टेड लोग हैं, हमारे चाहे पेंशन आए हुए लोग हैं, चाहे ऑन सर्विस में लोग हैं, और उनका जो जायज़, उनको दस साल में क्या प्रमोशन, पाँच साल में कौन सा प्रमोशन मिलना, दस में क्या, पंद्रह में क्या, बीस में क्या मिलना चाहिए था, उसका आंकलन करते हुए उनको सही प्रमोशन का एक बैलेंस, एक पॉलिसी बना करके उस प्रपोजल को पास कराया जाए। और ये डीजी साहब से हम आग्रह करेंगे और डीजी साहब के साथ हम डीजीएआर में डायरेक्टर जनरल ऑफिस में बैठे हुए सभी जो हमारे बाबूजी हैं, क्लर्क हैं, और इन लोगों से हमारी रिक्वेस्ट रहेगी कि Assam Rifles के लोगों के त्याग, परिश्रम, शौर्य, सेवा और बलिदान के वास्तविक हक को दिलाने के लिए आप अवश्य अपना महत्वपूर्ण योगदान देंगे। तो यही था आज का हमारा भी टॉपिक था कि OROP और पेंशन पॉलिसी में सुधार। इसके साथ साथ ही हम अगली बार वीडियो बनाएंगे। Assam Rifles को जो है कि जवान भी ये चाहते हैं और उनका जायज़ हक भी है। MoD operational command के अंदर जो है Assam Rifles के जवान का भी जो 2004 के बाद भर्ती हुए हैं, ये लोग भी चाहते हैं कि हमें भी OPS मिले। OPS मतलब ओल्ड पेंशन स्कीम। तो इसके बारे में हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे और इसके लिए हम आ, इनसे हम भी इन्हें गाइडलाइन देंगे कि आप अपने ग्रुप में शांतिपूर्वक प्रेम से ग्रुप बना करके संबंधित विभाग को, अपने विभाग को और संबंधित अन्य विभागों को चिट्ठी लिखें और ज्ञापन दें और अभी 2024 के से अभी 20 साल हो जाते हैं, उनको बहुत सारे लोग आने शुरू हो जाते हैं और उसके बाद जो है ये लोग करेंगे। निश्चित तौर पर MoD operational command के अंदर ये भी कहेंगे कि डेफिनेटली ये अभी भी कह रहे हैं कि हमें OPS मिलना चाहिए और इनका जायज़ हक भी है, क्योंकि Assam Rifle का के जो जवान हैं इनका जायज़ हक है OPS, old pension है इसके। तो आज का हमारा ये टॉपिक यही था। सबसे पहले हमारा OROP, दूसरा पेंशन PROMOTION POLICY में सुधार करके जो हमारे इफेक्टेड लोग हैं इनको इनका जायज़ हक दिलाना दिलाया जाए, चाहे वो भूतपूर्व सैनिक है चाहे ऑन सर्विस है। तो आशा है आप इसमें अपनी अपनी ये इस वीडियो को आप अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए। और दूसरी बात है, अंत में मैं एक बात और कहना भूल गया, कई लोग ये कह रहे हैं कि भाई Assam Rifle को MOD में मर्ज कर दिया जाए, क्या बुरा है आप। मैंने कभी नहीं कहा कि मेरा भी यही है मेन कि Assam Rifle का हक है, इसको MOD में लिया जाए, MOD में मर्ज किया जाए और इसका जायज़ ये हक है। तो अगली बार फिर मैं ज़्यादा अगले वीडियो में चर्चा करूंगा और अभी हमने बहुत सारे काम करने हैं Assam Rifle के हित के, लोगों के जायज़ हित के लिए। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार, जय हिंद। और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।